वेलकम स्टूडेंट्स, मैं शिवम और आप जुड़े हुए हैं KDM encyclopedia यूट्यूब चैनल के साथ। इसमें हम आपको बताएंगे कि madhya pradesh राज्य मुक्त स्कूल शिक्षा बोर्ड के अंदर जो स्कीम super 100 नाम से चल रही है, जिनमें आईआईटी और नीट की तैयारी करवाई जाती है, उस स्कीम के अंदर सारा प्रोसेस हो चुका है, आपकी फॉर्म भी फिल हो चुके हैं, लेकिन अभी जो बात है वो अटकी हुई है admit card पे, क्योंकि अभी तक admit card इशू नहीं हुए हैं। और जब तक admit card इशू नहीं होते तब तक आपको ये रहेगा कि पता नहीं कब आएगा, कब आएगा, कब आएगा। कहने का तात्पर्य कि रिज़ल्ट का इंतज़ार जैसे रहता है, जिस तरह से आपका बोर्ड का रिज़ल्ट का आपका इंतज़ार था, उसी तरह से अब admit card का भी आपको इंतज़ार है। वेबसाइट को इतनी इजी बनाया गया है कि आ, समझना इतना मुश्किल नहीं हो सकता, लेकिन फिर भी समझाना ज़रूरी होता है। इसमें हर चीज़ जो नई आई है वो दी गई है। admit card जो दी गई है वो चेक करने के लिए कई चीज़ों की योजनाओं की दी गई है। आ लौट चले योजना, रुक जाना नहीं। लेकिन यहाँ पे जो स्कीम super 100 नाम से है उसका अभी तक कोई भी प्रोसेस जारी नहीं हुआ है। ये सबसे बड़ी बात है कि अब तक उसका कोई प्रोसेस नहीं आया है। और अब देखते हैं, अगर हम admit card पे जाते हैं, ये admit card का ऑप्शन है, इसके अंदर हम चले गए तो यहाँ पे admit card, admit card रुक जाना नहीं, आ लौट चले योजना class fifth, class eighth and ITI योजना क्लास ट्वेल्थ एग्ज़ाम जून 2022 का दिया गया है। और admit card यहाँ पे ओपन स्कूल एग्ज़ाम जून 2022 का है और admit card CM राइज जनजातीय विभाग परीक्षा का भी दिया हुआ है। जैसे ही आपका admit card आ जाएगा तो यहाँ पे शो हो जाएगा। लेकिन क्वेश्चन क्या उठता है, सबसे बड़ा क्वेश्चन ये उठता है कि आएगा कब। स्पष्टीकरण आपको कोई भी यूट्यूब चैनल नहीं दे सकता। कोई भी ये बोल देगा कि 5 तारीख को आएगा, कोई बोल देगा 6 तारीख को आएगा, वो एक अंदाजनन होता है ताकि आप शांति से इंतज़ार कर पाएँ। लेकिन यहाँ पे अंदाज़ा नहीं बताया जाएगा, आपको राइट इन्फॉर्मेशन दी जाएगी। सबसे पहले अगर मैं कहता हूँ कि अगर आप चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए। दूसरी बात सुनिए, admit card को लेके। admit card जो है वो जारी होगा जून के लास्ट 5 दिनों में और जुलाई के फर्स्ट 5 दिनों में। 5 जुलाई के तक आपका admit card जो है वो इश्यू कर दिया जाएगा, क्योंकि जितने भी स्कीमें चल रही है, जितनी भी स्कीमें चल रही है madhya pradesh के अंदर, वो सभी स्कीमें, सभी स्कीमों का सारा प्रोसेस हो चुका है। अभी admit card आना बाकी है। जिस तरह से रुक जाना नहीं, इससे कुछ दिन पहले स्कीम चली थी, यानी कहने का मतलब है इसका प्रोसेस जो है, प्रोसीजर जो है वो कुछ दिन पहले चला था, आलोट चले कुछ दिन पहले चला था, तो admit card उसका इशू हो चुका है।
इसी तरह से admit card कुछ ही दिनों में इशू हो जाएंगे। तब तक के लिए आप वेट कीजिए। आज के लिए इतना ही, लेकिन चैनल के साथ बने रहें और अपने कमेंट सेक्शन में बताते रहें। हमारे telegram चैनल को आप ज्वाइन कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, और हमारे व्हाट्सएप ग्रुप को भी लिंक कर सकते हैं और हमारे ब्लॉग स्पॉट को भी कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।